ये एक बायोपिक मूवी है जो एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग कर रहे एक इंसान जिसका नाम क्रिस गार्नर होता है, उसकी सच्ची स्ट्रगल को बयां करती है। जब मूवी स्टार्ट होती है तब हमें एक फैमिली दिखाया जाता है जिसमें केवल तीन लोग होते हैं, जिसमें से एक आदमी होता है, उसका नाम क्रिस गार्नर होता है, उसकी वाइफ का नाम लिंडा और एक बेटा होता है, उसका नाम क्रिस्टोफर होता है। क्रिस गार्नर एक बोन डेंसिटी टेस्ट मशीन वाली कंपनी में एम्प्लॉय होता है। ये मशीन बोन को ट्रीट करने का काम करती है और उसकी वाइफ भी एक कंपनी में काम कर रही होती है। कुछ समय बाद क्रिस गार्नर उस कंपनी को छोड़ देता है और बोन डेंसिटी टेस्ट की कई सारी मशीन खरीद ले आता है, क्योंकि क्रिस गार्नर को हमेशा से ही लाइफ में कुछ बड़ा अचीव करना सपना होता है। अब क्रिस गार्नर कंपनी छोड़ चुका है और मशीन को सेल करने के लिए मार्केट में निकल पड़ता है। बहुत दिन बीत जाते हैं लेकिन उसकी एक भी मशीन नहीं बिकती। इस वजह से उसके घर में पैसे की कमी होना स्टार्ट हो जाती है। कहते हैं ना, जब घर में सोर्स ऑफ इनकम स्टॉप हो जाए तो कई सारी मुसीबतें स्टार्ट हो जाती हैं। क्रिस गार्नर की हालत भी कुछ ऐसी ही थी। अब उसकी पत्नी और उसके बीच तनाव के माहौल में जन्म लेना स्टार्ट कर दिया था। क्रिस गार्नर पूरी मेहनत से मशीन को बेचने की कोशिश कर रहा था, लेकिन उसे सक्सेस नहीं मिल पा रही थी। एक दिन वो मार्केट से जा रहा होता है, तभी उसने एक बिजनेसमैन को कार से उतरते देखा। तो वो उसके पास गया और उसने कहा, I have two questions, what do you do and how do you do? मतलब आप क्या करते हैं और कैसे करते हैं। उसने कहा, I am share broker, मैं शेयर बेचने वाला हूँ, शेयर बेचता हूँ। क्रिस गार्नर मन में सोचता है क्यों ना मैं भी यही जॉब स्टार्ट कर लूँ। जब क्रिस गार्नर शाम में घर आया तब वो अपनी वाइफ से कहता है, अब मैं एक शेयर ब्रोकर बनना चाहता हूँ। उसकी वाइफ भी ताने भरे अंदाज में कहती है, तुम एस्ट्रोनॉट भी बन सकते हो। कुछ दिन बाद उसकी वाइफ ने मन में ठान लिया था कि अब मैं क्रिस गार्नर को छोड़ दूंगी। उसकी वाइफ कहती है, मैं तुम्हें छोड़कर जा रही हूँ। वो अपना सामान पैक करके अपने बेटे के साथ जाने लगती है। तभी क्रिस गार्नर कहता है, तुम्हें जाना है तो जाओ, मेरे बेटे को मेरे पास रहने दो। क्रिस गार्नर अपने बेटे से बहुत प्यार करता है, ये बात उसकी वाइफ को भी अच्छे से पता होती है। क्रिस गार्नर अपने बेटे से बहुत प्यार करता है, इसीलिए वो क्रिस्टोफर को उसी के पास छोड़ देती है। उसे क्रिस गार्नर पर यकीन होता है कि वो क्रिस्टोफर का सही से ख्याल रखेगा। उसकी वाइफ को यूरोप में एक अच्छी जॉब लग गई थी, इसीलिए वह वहाँ चली जाती है। अब क्रिस गार्नर उस शेयर ब्रोकर के लिए अप्लाई कर देता है। उसने बहुत दिनों से घर का किराया नहीं दिया होता है, इसीलिए घर का ओनर उसे कहता है, मुझे घर पेंट करवाना है और तुमने कई महीने से घर का किराया भी नहीं दिया है, इसीलिए तुम्हें बाहर निकलना होगा। क्रिस गार्नर कहता है, मुझे एक वीक का टाइम दे दीजिए, मैं आपका किराया दे दूंगा और लेट होने के कारण घर को पेंट भी कर दूंगा। ओनर मान जाता है और कहता है, घर तुम्हें खुद से ही पेंट करना होगा। क्रिस गार्नर मान जाता है। रात में वह घर पेंट कर रहा होता है, तभी उसके डोर पर नॉक की आवाज़ आती है। वो बाहर जाके देखता है तो दो पुलिस वाले घर के बाहर खड़े होते हैं और कहते हैं, मुझे तुम्हें अरेस्ट करना होगा। वह कहता है, क्यों पुलिस कहता है, तुमने कई दिनों से पार्किंग का रेंट पे नहीं किया है। इस जुर्म में पुलिस उसे लॉकअप में जाकर बंद कर देता है। वह पुलिस वालों से बहुत मिन्नत करता है, कल मेरा शेयर ब्रोकर की कंपनी में इंटरव्यू है, मुझे जाने दीजिए। लेकिन पुलिस वाले कहते हैं, हम तुम्हें सुबह दस बजे से पहले नहीं छोड़ सकते। अगली सुबह पुलिस क्रिस गार्नर को छोड़ देती है और वो वैसे ही पेंट लगे हुए गंदे कपड़े में शेयर ब्रांच में भागता हुआ पहुंचता है। सब लोग क्रिस गार्नर को देखकर हैरान हो जाते हैं। क्रिस गार्नर भी अपने आप को देखकर हैरान होता है। वहाँ इंटरव्यू के लिए खूबसूरत सी लड़की एक एक करके सबको बुला रही थी, जैसे मिस्टर जेम्स, मिस्टर पार्कर। अब क्रिस गार्नर की बारी आती है। वो उसे अंदर जाने के लिए कहती है। वह जैसे ही इंटरव्यू हॉल में एंटर करता है, सब उसे गौर से देखने लगते हैं। क्रिस गार्नर कहता, बिना उन लोगों को पूछे ही कहने लगता है, मैं अभी अभी लॉकअप से पार्किंग का रेंट पे नहीं करने के जुर्म में छूट के आया हूँ, क्योंकि कल रात पुलिस मुझे ऐसी हालत में लॉकअप में ले गई थी और सुबह मुझे लेट से छोड़ा गया, इसीलिए ऐसे ही यहाँ पहुँचा हूँ। इंटरव्यू स्टार्ट होता है। इंटरव्यू लेने वाले उसकी क्वालिफिकेशंस के बारे में पूछते हैं। वह कहता है, मैं ट्वेल्थ क्लास तक पढ़ा हूँ। इंटरव्यू लेने वाले पूछते हैं, कितने स्टूडेंट में? क्रिस गार्डनर जवाब देता है, मैंने पूरे आठ स्टूडेंट में फर्स्ट किया था। इंटरव्यू वाले पूछे, और जी हाँ, मैंने नेवी में बीस लोगों में भी फर्स्ट किया था। कई सारे क्वेश्चन क्रिस गार्डनर से पूछे जाते हैं, लेकिन किसी भी रिप्लाई से इंटरव्यू लेने वाले पर उसका कोई भी इंप्रेशन नहीं पड़ता। वो लोग क्रिस गार्डनर को लगभग डिस्क्वालीफाई करने ही वाले होते हैं कि क्रिस गार्डनर कहता है कि हो सकता है कि आप किसी विषय के बारे में मुझे पूछे और मैं रिप्लाई ना दे सकूं, लेकिन उसका आंसर मुझे ढूंढना आता है, जिस विषय के बारे में मैं जानने की ठान लेता हूँ तो उसे जानने के रहता हूँ। इस बात से इंटरव्यू लेने वाले पर क्रिस गार्डनर का थोड़ा प्रभाव पड़ता है। फिर उन लोगों में से एक जो सबसे सीनियर होते हैं वह पूछते हैं, एक कैंडिडेट आता है, उससे शर्ट नहीं पहनी होती है, लेकिन मैंने उस कैंडिडेट को फिर भी सिलेक्ट कर लिया, मैंने ऐसा क्यों किया? क्रिस्टोफर कहता है, क्योंकि उसने बहुत ही अच्छे पैंट पहने होंगे। सारे इस आंसर पर सभी लोग ज़ोरों से हंसने लगते हैं और उसके इस बात का लोग बहुत गहरा प्रभाव पड़ता है, उसे ये जॉब मिल जाती है। अब उसे पता चलता है कि बीस कैंडिडेट में से जो एक ही है जॉब के लिए सिलेक्ट होगा और जॉब के लिए सिक्स मंथ का इंटर्नशिप करना होगा। इसके लिए उसे कोई भी पैसे नहीं मिलेंगे। वह इस बात को सुनकर टेंशन में आ जाता है और सोचने लगता है, मेरे पास तो कोई दूसरी जॉब भी नहीं है, फिर कैसे मैं ये इंटर्नशिप करूँगा। वह उसी बंदे के पास जाता है जिससे वह दो क्वेश्चन किया था। वो कहता है, इंटर्नशिप के बारे में मैं कल सोच कर बताऊंगा। अगले दिन वह तय करता है वह इंटर्नशिप करेगा। अब वह अपने इंटर्नशिप के साथ अपने बचे हुए मशीन को भी धीरे धीरे बेच लेता है और उस महंगे घर को छोड़कर सस्ते घर में अपने बेटे के साथ रहने लगता है। एक दिन वह अपने बेटे को बास्केटबॉल खेलने के लिए ग्राउंड में ले जाता है और उसे कहता है, बेटा ज़िंदगी में हमें वही करना चाहिए जो हमारा दिल कहे, दूसरे तुम्हें करने से रोकेंगे, लेकिन तुम वही करना जो तुम्हें सही लगे। लोग तुम्हें इसीलिए रोकते हैं क्योंकि वह उस काम में फेल हो चुके होते हैं। अब क्रिस गार्डनर ने मशीन बेचकर सिक्स मंथ तक के लिए खर्चे का इंतजाम कर लिया होता है। अगले दिन उसे एक सरकारी नोटिफिकेशन आता है कि कई दिनों से टैक्स पे नहीं करने के कारण उसके जितने भी पैसे अकाउंट में थे वह जब्त कर लिए गए हैं। इस बात से क्रिस पर बहुत भयानक झटका लगता है, जैसे उसकी पूरी दुनिया ही हिल गई हो। अब वह घर पहुंचता है। घर के ओनर ने उसके सारे सामान को घर के बाहर फेंक दिया होता है। क्रिस गार्डनर को इस बात से बहुत बुरा लगता है। वह अपने एक फ्रेंड के घर पर पहुंचता है और कहता है, मुझे मेरे पैसे दो। क्रिस गार्नर के 16 या 17 डॉलर उसने उधार ले रखे थे। ये सिचुएशन उसके लिए बहुत टफ थी। उसका फ्रेंड दरवाज़ा नहीं खोलता है। उसके बाद वह मेट्रो स्टेशन पर पहुंचता है। रात काफ़ी हो चुकी थी। वह मेट्रो स्टेशन के बाथरूम में जाता है और डोर को अंदर से लॉक कर लेता है। कपड़ा बिछाकर अपने बेटे को समझा फुसला कर सुला देता है। उसे इस बात से काफ़ी दुख होता है कि वह अपने बेटे के लिए घर का भी इंतजाम नहीं कर पा रहा है। खैर सुबह होती है, बेटे को स्कूल छोड़कर अनाथ आश्रम की खोज में निकल पड़ता है। एक अनाथ आश्रम मिलता है उसे। वहाँ ये पता चलता है कि अनाथ आश्रम में केवल बच्चे और महिलाओं को ही आश्रय मिलता है, आदमी को नहीं। उसके बाद वह गिरजा घर में पहुँचता है। वहाँ काफ़ी भीड़ होती है क्योंकि ये सभी लोगों के रहने के लिए खुला था। उसमें केवल 200 लोगों की रहने की जगह होती है। लाइन से आगे जो 200 होते थे उसे आश्रय में जगह मिल जाती थी, बाकियों को नहीं। उस दिन क्रिस गार्नर को आश्रय मिल जाती है। इसके अलावा और कई दिन भी, लेकिन कई ऐसे दिन भी आते हैं जब उसे आश्रय नहीं मिल पाता। तब वह दूसरी जगह मेट्रो स्टेशन, फुटपाथ पर जैसे जगहों पर रात गुजार लेता है। खैर सुबह होती वह शेयर कंपनी की जॉब पर चला जाता है। टाइम बचाने के लिए वह ऑफिस में पानी नहीं पीता था ताकि वॉशरूम ना जाना पड़े। खर्च चलाने के लिए वह पार्ट टाइम जॉब भी करने लगा था, साथ पढ़ाई भी करता था क्योंकि इंटर्नशिप के बाद एक एग्जाम भी होने वाला होता है। अब एग्जाम का दिन आ जाता है। एग्जाम के दो पोर्शन होते हैं जिसे वह कंप्लीट कर बाहर लिफ्ट से बाहर आ रहा होता है। तभी एक और आदमी उसके साथ निकलता है। वह भी काफ़ी इंटेलिजेंट होता है। वह क्रिस गार्नर से पूछता है, एग्जाम कैसा गया? क्रिस गार्नर कहता है, अच्छा, लेकिन दूसरे पोर्शन में क्वेश्चन मुश्किल था। वो आदमी सुनता है और कहता है, क्या? और जल्दी वापस चला जाता है। एग्जाम देने के बाद क्रिस गार्नर अपने बेटे क्रिस्टोफर के पास चला जाता है। अगले दिन रिजल्ट आता है। क्रिस गार्नर को वही इंटरव्यू लेने वाले मिलते हैं जो जिस टाइम वह पेंट लगे हुए कपड़े में इंटरव्यू देने आया था। वो उसे कहते हैं कि आज मेरा लास्ट दिन है, इसीलिए मैं नई शर्ट पहन के आया हूँ। वह जेंटलमैन कहते हैं, अगर कल तुम्हारे जॉब का पहला दिन हो तो। क्रिस गार्नर ये बात सुनकर इमोशनल हो जाता है। उसकी आंखों में आंसू हो जाते हैं और जेंटलमैन पूछते हैं, क्रिस गार्नर, क्या ये दिन तुम्हारे लिए आसान था? क्रिस गार्नर कहता है, नहीं सर, बिल्कुल भी नहीं। क्रिस गार्नर सारे लोगों से हाथ मिलाता है और उन लोगों का शुक्रिया अदा करता है। बाहर निकलकर ईश्वर का धन्यवाद करता है। अब वो बेटे की तरफ निकल पड़ता है। एक लंबे अरसे के बाद क्रिस्टोफर के साथ इस दिन को वो बहुत एंजॉय करता है। अब क्रिस गार्नर को जॉब मिल चुकी है। अब उसकी फाइनेंशियल कंडीशन भी ठीक हो जाती है। आगे चल के क्रिस गार्नर अपनी एक फर्म खोलता है, बाद में एक और फर्म खोलता है और उसे इस काम में सक्सेस मिल जाती है। आज क्रिस गार्नर एक सक्सेसफुल मिलियनर है। इस पूरी स्टोरी से हमें ये सीखने को मिलता है कि हमेशा अपनी सुनो, हालत बदतर क्यों ना हो जाए, पेशेंस कभी नहीं खोना चाहिए और समझदारी से काम लो। जिन लोगों ने भी ये मूवी नहीं देखी उसे देखना चाहिए, कैसे एक आम इंसान अपनी सच्ची लगन और मेहनत से मिलियनर बनता है।
Fearless.